बच्चे हो या बड़े, राजमा खाना सबको बहुत अच्छा लगता है। तो ये बनाने का तरीका बहुत ही आसान है। मैंने पहली बार इस तरह से ट्राई किया, बहुत टेस्टी बनी, तो आपको भी मैं शेयर करती हूँ। तो सबसे पहले हमें राजमा को पाँच छः घंटे के लिए पानी में भीगने के लिए रखना है। उसके बाद मैंने राजमा का पानी निकाल दिया है। तो अब मैं प्याज ले लूँगी। तो प्याज को छील लेंगे। बहुत ही आसान तरीका है, इसमें ना मिक्सी में पीसने का झंझट है, ना ही ज़्यादा टाइम लगता है। बहुत ही जल्दी इस तरीके से आप भी राजमा बना सकते हैं। तो प्याज को मैंने छील के रख दिया है। मैंने दो प्याज लिए हैं। एक इंच करीब अदरक का टुकड़ा लेंगे, दस बारह लहसुन की कलियाँ और दो हरी मिर्च रख देंगे। अब अदरक को लंबे लंबे काटना है। उसके बाद हम प्याज को भी कट कर लेंगे। प्याज को भी इस तरीके से लंबा काटना है। ये राजमा बनाना बहुत ही आसान है, आप इसे कभी भी बना सकते हैं, बहुत जल्दी बन जाता है। इससे पहले मैंने इतने टेस्टी राजमा नहीं खाए होंगे, तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें। तो प्याज को मैंने इस तरीके से लंबा काट लिया है। अब इनको हम अलग-अलग कर देंगे, लच्छे अलग कर देंगे प्याज के। ऐसा करने से ये जल्दी से गल जाएंगे। हरी मिर्ची को भी बारीक बारीक काट लेंगे। तो उसके बाद दो तीन टमाटर लेंगे। टमाटर इसमें ज़्यादा डालने हैं, तभी राजमा का स्वाद अच्छा आता है। तो टमाटर को पतला नहीं काटना है, बस इसके दो टुकड़े कर लेने हैं। टमाटर को भी मैंने काट लिया है। तो अब आगे बढ़ते हैं। PRESSURE COOKER लेना है, उसमें सरसों का तेल डालेंगे। उसके बाद एक तेज पत्ता डाल देंगे, दो इलायची डालेंगे और एक दालचीनी का टुकड़ा। उसके बाद एक चम्मच साबुत जीरा डालेंगे। उसके बाद इसमें लहसुन डाल देंगे, साथ में ही अदरक भी डाल देंगे। अब कटा हुआ प्याज डालना है। राजमा को आप सरसों के तेल में ही बनाइए, बहुत ही टेस्टी बनती है इसमें राजमा सरसों के तेल में। उसके बाद प्याज को हम चलाते हुए थोड़ी देर के लिए फ्राई होने देंगे। जब तक प्याज का कलर चेंज न हो जाए तब तक हम इसे फ्राई करेंगे। हरी मिर्च डाल देंगे कटी हुई। अब इसमें मसाले डालने हैं। आधी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे और आधी चम्मच गरम मसाला डाल देंगे। उसके बाद सारे मसाले को प्याज के साथ मिला देंगे। तो ये सारा मिक्स हो चुका है। ये देखिए मसाला तैयार हो गया है। राजमा का टेस्ट बढ़ाने के लिए एक चम्मच कसूरी मेथी डालेंगे और मिला देंगे। अब इसमें बड़े टुकड़ों में कटा हुआ टमाटर डाल देंगे।
टमाटर के साथ ही नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। नमक डालने से टमाटर अच्छे से गल जाते हैं, तो टमाटर डालने के बाद ही नमक डालना है। अब मिला देंगे एक बार अच्छे से। अब इसमें ढक्कन लगा देंगे। उसके बाद दो सीटी आने तक हम इसको पकने देंगे। तो दो सीटी मैंने लगा ली हैं। अब PRESSURE COOKER का ढक्कन हटा देंगे। ये देखिए टमाटर अच्छे से गल चुके हैं। अब इनको हम अच्छे से मैश कर लेंगे, एक मसाला तैयार करेंगे। ये देखिए बिल्कुल एक थिक सी ग्रेवी बन चुकी है। अब इसमें भीगे हुए राजमा ऐड करेंगे। तो इस तरीके से बनाने में ना हमको पीसने की ज़रूरत पड़ती है टमाटर को, ना ही प्याज को। तो ये बहुत ही आसान तरीका है राजमा बनाने का। तो मिला देंगे अच्छे से राजमा को मसाले के साथ। उसके बाद हम इसमें पानी डालेंगे। पानी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, वैसे इसमें ज़्यादा पानी डालना पड़ता है क्योंकि जब हम इसमें चार पाँच सीटी लगाएंगे तो इसका पानी अपने आप कम हो जाएगा। तो मैंने पाँच सीटी लगा ली हैं। अब PRESSURE COOKER का ढक्कन हटा देंगे। ये देखिए बिल्कुल राजमा टेस्टी लग रहे हैं। बहुत ही आसान तरीके से बनने वाले राजमा बन गए हैं, अच्छे से गल चुके हैं। अब राजमा का टेस्ट बढ़ाने के लिए मैं इसमें हरा धनिया डालूंगी। आप भी इस तरीके से राजमा बनाइए, खा के हैरान हो जाएंगे, इतने टेस्टी बनते हैं। और बनाने का तरीका तो आपने देख ही लिया है कितना आसान है। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।